नमस्कार, मैं हूँ दीपाली राणा, आप देख रहे हैं mid cap month in fact your money. हम आपकी जो personal finance से जुड़े तमाम क्वेश्चंस होते हैं वो शो में हम शामिल करते हैं। आपको पोर्टफोलियो बेहतर बनाना है, अपने गोल्स को अचीव करना है, कैसे आप स्मॉल सेविंग्स के जरिए अपने बिग गोल्स को पूरा कर सकते हैं, वो रास्ता your money आपको दिखाता है। आप भी your money में आकर अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तरीका बेहद आसान है, seven zero four five two two double zero double zero हमारा व्हाट्सएप नंबर है। Your money at the rate N W eighteen dot com हमारी ईमेल आई डी है। फेसबुक ट्विटर पर जाइए, hashtag askawaazyourmoney लिखकर अपने सवाल हमें लिख भेजिए। आपकी सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए मनी मंत्रा के फाउंडर विरल भट्ट हमारे साथ मौजूद है। विरल नमस्कार, स्वागत है आपका। और क्वेरीज को लेंगे उससे पहले आज हम बात करेंगे EMI की, कि EMI को लेकर किस तरीके का डिसिप्लिन ज़रूरी है, कैसे मैनेज कर सकते हैं अपनी EMI को। अगर आपने कोई भी EMI ली हुई है, EMI अगर आप कोई ले भी रहे हैं अपने सर पे तो वो क्या मायने रखती है एज अ लाइबिलिटी, और अगर आपने कोई भी EMI का भुगतान समय पे नहीं किया तो उसके क्या इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं। तो ABCD समझते हैं EMI की, बताइए विरल।
नमस्कार दीपाली जी, आपको नमस्कार और सभी दर्शकों को भी। आज ये जो EMI है, यानी अब बहुत बार ऐसा होता है दीपाली जी के लोग लोन्स लेते हैं। हम अनुमान तीन तरीके के लोन बहुत ही पॉपुलर है। एक होता है होम लोन, एक होता है कार लोन, राइट, और एक होता है पर्सनल लोन। तो ये तीनों जब हम लोन लेते हैं और जो हमको लोन देते हैं, कोई बैंक दे सकती है, कोई इंडिविजुअल दे सकता है, कोई नॉन बैंकिंग finance कंपनी दे सकती है, या कोई अभी फिनटेक प्लेटफॉर्म्स भी बहुत सारे आ चुके हैं, वो भी लोन प्रोवाइड करते हैं। तो ये जब लोन लेते हैं तो लोन में हमको एक EMI देना होता है। जनरली जो EMI होता है उसको कहते हैं इक्विटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, उसका ये फुल फॉर्म है इक्विटेड मंथली इंस्टॉलमेंट। तो ये जो EMI होता है वो बेसिकली प्रिंसिपल अमाउंट, यानी जो अमाउंट के लिए हम लोन लेते हैं वो अमाउंट और उसका प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, ये दोनों का जो आ, मिलना होता है वो उससे बनता है आपका EMI। तो ये EMI हम जनरली पॉपुलरली लेते हैं तीन चीज़ों के लिए, तीन से चार जो लोन के मैंने टाइप्स कहे, होम लोन के लिए लेते हैं हम, एजुकेशन लोन के लिए भी लेते हैं, पर्सनल लोन के लिए लेते हैं और कार के लिए लेते हैं। तो ये जो पहले तो ये कैसे वर्क करता है वो हमको समझना चाहिए। इसमें जो होता है दो तरीके होते हैं, जैसे मैंने कहा, एक तो प्रिंसिपल अमाउंट होता है और एक इंटरेस्ट अमाउंट होता है, दोनों को मिलाकर ये आपको EMI बनता है। और एवरी मंथ आपके, यानी आपका जो लोन लोन का जो टेन्योर होता है, जो अवधि होती है, वो अवधि में आपको ये हर महीने आपको EMI EMI का भुगतान करना रहता है। तो आ, ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो EMI बनता है एक प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट, तो शुरू के सालों में ऐसा होता है कि वो EMI में जो प्रिंसिपल का कंपोनेंट होता है, प्रिंसिपल अमाउंट, उसका कंपोनेंट होता है करीबन सत्तर प्रतिशत कंपोनेंट प्रिंसिपल का रहता है और फिर इंटरेस्ट का कंपोनेंट होता है 30 से 40 परसेंट। और जैसे जैसे आप आपका जो लोन टेन्योर होता है, मान के चलिए होम लोन आपने लिया है और होम लोन का टेन्योर है 20 साल या 25 साल, तो शुरू के सालों में मैक्सिमम शुरू के जो सालों में आपका प्रिंसिपल अमाउंट का भुगतान आप ज़्यादा करते हैं और फिर इंटरेस्ट अमाउंट पे करते हैं, और पिछले कुछ सालों में आपका जो प्रिंसिपल है वो कम हो जाता है और इंटरेस्ट का अमाउंट बढ़ते जाता है। तो इस तरह से मेनली उसके जो कंपोनेंट होता है, प्रिंसिपल अमाउंट एक प्रिंसिपल कंपोनेंट रहता है और एक इंटरेस्ट कंपोनेंट होता है। जो भी इंटरेस्ट के लिए आप उनको लोन के लिए एग्री होते हो, लेंडर और बोरोवर एग्री होता है एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट के लिए, प्रिंसिपल का कंपोनेंट होता है और इंटरेस्ट का कंपोनेंट होता है। फिर एक ध्यान में रखने की बात है कि फैक्टर्स क्या अफेक्ट करते हैं, यानी EMI की जब बात आती है तो EMI EMI के कुछ पैरामीटर्स होते हैं, फैक्टर्स होते हैं। एक तो एक तो प्रिंसिपल अमाउंट होता है, प्रिंसिपल अमाउंट जो डिसाइड करता है कि आपका क्या ओवरऑल प्रिंसिपल अमाउंट, मान के लिए आपने 50 लाख के लिए लोन ली तो वो 50 लाख वो प्रिंसिपल अमाउंट हो गया और वो 50 लाख का प्रिंसिपल अमाउंट का कुछ हिस्सा EMI में जुड़ा हुआ रहता है। फिर इंटरेस्ट आता है, प्रॉबेबली आज के टाइम पे देखें तो आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट होम लोन का इंटरेस्ट रेट है, कार लोन का इंटरेस्ट रेट अराउंड नाइन टेन परसेंट का है, पर्सनल लोन का इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट, चौदह परसेंट से लेकर पच्चीस तीस परसेंट तक भी पर्सनल लोन का इंटरेस्ट और प्रिंसिपल मिला के EMI जाता है एवरी मंथ, राइट। तो ये एक इंटरेस्ट हो गया। फिर टेन्योर, आपको टेन्योर भी ध्यान में रखना है। जब भी आप पर्टिकुलर कोई लोन लेते हैं और उसमें जब आप EMI पे करने वाले रहते हैं तो उसका भी एक ध्यान में रखना रहता है कि टेन्योर मैं क्या ले रहा हूं, क्योंकि बहुत बार ऐसा भी हम बोलते हैं as a financial adviser, financial planner, financial expert कि आपका जो EMI है आप वो एक एक्सपेंस की तरह देखा गया है, राइट। तो अगर जब हम वो उसको एक्सपेंस की तरह देखते हैं तो जितना जल्दी वो हम लोन खत्म करें, क्योंकि tax benefit point of view definitely आपका जो EMI आप दे रहे हो होम लोन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का कंपोनेंट होता है, प्रिंसिपल आप हर साल डेढ़ लाख तक आप एटीसी में दिखा सकते हो, और एक जो एक दूसरा सेक्शन होता है ओवर एंड अबाउ एटीसी, दो लाख तक आप इंटरेस्ट का कंपोनेंट आप दिखा सकते हो आपके tax benefit point of view. Tax benefit मिलता है बट एज एन, जैसे मैंने बात कही कि वो एक एक्सपेंसेस का पार्ट है, तो एक्सपेंसेस पॉइंट ऑफ व्यू से हमको ध्यान में रखना है कि कितना जल्दी हम लोन खत्म कर सके। उसके दो मेथड होते हैं, एक होता है एक फिक्स रेट मेथड कि एक आपको एक पर्टिकुलर EMI की अमाउंट हर साल आपको भरनी पड़ती है, और एक रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड कि जो आप प्रिंसिपल अमाउंट जो कंपोनेंट है इन प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का, उसमें जैसे जैसे वो प्रिंसिपल अमाउंट कम होती जाएगी तो आपका जो इंटरेस्ट होता है, जो आपका EMI होता है उसमें जो इंटरेस्ट कंपोनेंट होता है वो भी कम होते जाता है। तो ये दो मेथड से EMI कैलकुलेट होती है। आप, आप चेंजेस भी करवा सकते हैं, आपके जो भी लेंडर होते हैं यानी जो बैंक होती है उससे भी बात करके आप EMI को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं उनके सब्जेक्ट टू उनकी कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए।
जी।
और देखिए एडवांटेजेस तो देखें तो ऐसा है कि आप जो बड़ी बड़ी महंगी चीज़ें हैं वो आप EMI के तौर पर ले सकते हैं। आपका एक क्रेडिट स्कोर एक बहुत ही बड़ा पैरामीटर है और एक एडवांटेज पॉइंट है कि अगर आपका क्रेडिट स्कोर 700 750 से ज़्यादा अगर क्रेडिट स्कोर बनता है आपका, तो आपको एक बड़ा अमाउंट का लोन लेने में आसानी होती है। हमेशा हम ये कहते हैं कि गुड लोन में होम लोन आता है और बैड लोन में कार लोन आता है।
जी।
तो कोशिश करिए कि कार जब आप खरीद रहे हैं तो लोन से ना खरीदे और आप उसके लिए पैसे बचाएँ और एक आप वेल्थ क्रिएशन करें और जिससे आप कार ले। और EMI हम एज एन एक्सपेंसेस को जब देखते हैं तो सामने एक एसआईपी एक ऐसा टूल है जो हम उसको Investment करके हम जितने जल्दी हो सके अपनी लोन खत्म कर सकते हैं।
चलिए, तो ये आपको सिखाया गया है, बताया गया है EMI की गणित। चलिए, ये तो बात हुई सवाल जवाब के सिलसिले के अब शुरू करते हैं। EMI के बारे में जानकारी के बाद सुमित रावत पश्चिम बंगाल से पहले और हमारे साथ कनेक्टेड भी हैं। सुमित नमस्कार, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ, मैंने जैसे पोर्टफोलियो आपको भेजा हुआ है, तो मुझे यही क्वेरी था कि पोर्टफोलियो जो टारगेट है उसके लिए ठीक है, और इसमें मैं एक फंड एक स्मॉल कैप और ऐड करना चाह रहा था, वो ठीक रहेगा स्ट्रेटेजी या एक स्मॉल कैप सफिशिएंट है जो अभी के हिसाब से?
ओके, तो फिलहाल आपके पास S B I long term equity, ये आपने सारी Investment जो की हुई है ये लमसम की हुई है क्या?
नहीं, एक एक लमसम है S B I long term equity, बाकी में एस आई पी चल रही है।
ओके, और आपका कोई गोल है, कोई विजन है, आ, कोई टारगेट लेके चल रहे हैं?
हाँ, मतलब पाँच करोड़ का टारगेट रखा हुआ है ट्वेंटी फाइव ईयर्स के लिए, उसके बाद के लिए।
ओके, पूछ लेते हैं क्या सजेशन रहेगा आपके लिए। तो इनका पोर्टफोलियो मैं क्विकली बता देती हूँ।
हाँ जी।
इनके पास है दो लाख के पोर्टफोलियो की वैल्यू है, साढ़े बारह हज़ार की एस आई पी चल रही है, पच्चीस साल में पाँच करोड़ का टारगेट है। लमसम Investment इन्होंने किया हुआ है पैंतीस हज़ार के आसपास का, और पीपीएफ में भी मंथली Investment डाल रहे हैं ये, सुकन्या समृद्धि योजना में भी। फंड्स में इनका क्विकली बता देती हूँ जिनका पोर्टफोलियो है फिलहाल हमारे पास, उसमें H D F C retirement savings fund ढाई हज़ार रुपये महीना, पराग पारिख टैक्स सेवर में ढाई हज़ार रुपये महीना है। साथ ही इन्होंने लिया हुआ है S B I large and mid cap, Kotak emerging equity, Edelweiss mutual fund और बैंक ऑफ इंडिया का स्मॉल कैप फंड। बताइए इनके फंड चॉइसेस और साथ ही इनके गोल पर आपकी राय।
अ, पहले तो उनका फंड का जो पोर्टफोलियो है वो काफ़ी सही है। हर एक allocation different AMCs, different categories काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने सात आठ फंड में Investment करके रखा हुआ है। तो फंड में कोई बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है। स्मॉल कैप ऐड करना चाहते हैं, एक स्मॉल कैप है काफ़ी सही है, दूसरा ऐड ना करे। जब हम उनके टारगेट की बात करते हैं, अभी करंट वैल्यूएशन उन्होंने अपना म्यूचुअल फंड का, क्योंकि देखिए उनका पोर्टफोलियो इक्विटी और डेट भी काफ़ी संतुलित किया हुआ है उन्होंने, इक्विटी में भी काफ़ी मेजरली Investment कर रहे हैं और डेट का भी कंपोनेंट है।
इक्विटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी करंट पोजीशन है उनकी दो लाख आठ हज़ार की। पच्चीस सालों से अगर पच्चीस सालों के बाद उनका जो टारगेट वो हासिल करना चाहते हैं पाँच करोड़ का, तो दो करोड़ दो करोड़ यानी करीबन टू करोड़ फोर्टी एट लैक्स वो जुटा पाएंगे आने वाले पच्चीस सालों में। ये अगर म्यूचुअल फंड का जो एसआईपी जो वो कंटिन्यू कर रहे करेंगे तो बारह हज़ार पाँच सौ की, और अगर लमसम भी ऐड करते हैं, जैसे अभी कुछ एक पैंतीस हज़ार वो लमसम ऐड करना चाहते हैं, वो अगर करते गए तो करीबन वो दो करोड़ अट्ठासी अट्ठावन लाख जितना वो कर पाएंगे ओवरऑल एसआईपी से। डेट की बात करें तो डेट में करीबन जो अभी वो पीपीएफ में डाल रहे हैं और सुकन्या समृद्धि में डाल रहे हैं, उससे वो बासठ लाख जुटा पाएंगे आने वाले सालों में। तो टारगेट तो यहाँ पे वो अचीव नहीं कर पाएंगे जो अभी एलोकेशन कर रहे हैं। तो मेरा सजेशन उनको यही रहेगा कि वो एसआईपी की अमाउंट बारह हज़ार पाँच सौ से अगर वो बीस हज़ार की एसआईपी कर देते हैं और लमसम भी कुछ जो ऐड करना चाहते हैं वो करते रहेंगे, तो वो अपना पोर्टफोलियो इक्विटी और डेट मिला के पाँच करोड़ का हासिल कर पाएंगे। तो एसआईपी यहाँ पे बढ़ानी पड़ेगी कम से कम साढ़े सात से आठ हज़ार की।
ओके चलिए, तो आपको अपना एसआईपी एलोकेशन बढ़ाना पड़ेगा, आपको फंड चॉइसेस के हिसाब से भी राय दी गई है। रुक रहे हैं इसके साथ एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के पर कुछ और क्वेश्चंस को करेंगे शामिल। विरल भट्ट हमारे साथ बने हुए हैं, चलो वापस आते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। रहे हैं your money और हमारे साथ विरल भट्ट बने हुए हैं अभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए। फटाफट से एक ईमेल लेते हैं आकाश सिंघल की। इकतीस साल इनकी उम्र है, बीस हजार की एसआईपी चल रही है, पांच लाख पोर्टफोलियो की वैल्यू है और पंद्रह साल में पांच करोड़ का टारगेट है। क्विकली इनके फंड्स बताऊं तो काफी सारे फंड्स इन्होंने हैं अपने पोर्टफोलियो में रखे। H D F C index and Sensex fund, Motilal Oswal Nasdaq hundred, Mirae Asset S and P top fifty E T F, ICICI Pru Nifty fifty index, ICICI Pru small cap, ICICI Pru manufacturing, Parag Parikh flexi cap, Kotak emerging equity. और इन सभी फंड्स में हजार से चार हजार की एसआईपी इनकी हर महीने चल रही है। बताइए क्या सजेशन?
पहले तो मैं ये उनको सजेशन ये देना चाहूँगा कि आप पोर्टफोलियो को चेंज कर दे। आईसीआईसीआई के तीन फंड्स हैं, उसमें से आईसीआईसीआई का निफ्टी इंडेक्स और आईसीआईसीआई का स्मॉल कैप, ये दोनों फंड में से निकल जाइए। जो फंड रहेंगे, जो एसआईपी वो उसमें कर रहे थे, वो आप आपके जो एग्जिस्टिंग और जो फंड्स हैं उसमें ही ऐड कर दीजिए और ये दो फंड में से निकल जाइए। आपका टारगेट है पाँच करोड़ का पंद्रह सालों में, करंट एसआईपी आपकी बीस हज़ार की चल रही है। अगर अनुमान बारह परसेंट अनुमान से भी मैं अगर जोड़ दूं तो आने वाले आपके जो भी टारगेट है पंद्रह सालों में आप कम से कम एक करोड़ बाईस लाख जुटा पाएंगे आने वाले पंद्रह सालों में बारह परसेंट अनुमान से। तो आपको पाँच करोड़ अगर जुटाना है तो कम से कम एक लाख की एसआईपी करनी पड़ेगी पाँच करोड़ जुटाने के लिए पंद्रह सालों में।
ओके चलिए, तो क्विक और शॉर्ट व्यू आपके पोर्टफोलियो को लेकर बताया गया है। एक ही एएमसी में निवेश करने से आपको बचना चाहिए। आईसीआईसीआई के तीन फंड आपने रखे हैं, दो फंड से आप निकाल निकल सकते हैं। ICICI Pru Nifty fifty, ICICI Pru small cap से आपके लिए निकलने की सलाह है और सवा एक करोड़ के आसपास का कॉर्पस आप एक्यूमुलेट कर पाएंगे। लेकिन चलिए फटाफट से पूछ लेते हैं विरल के टॉप फोर फंड्स जो विरल की चॉइस के हिसाब से पोर्टफोलियो क्रिएट करना चाहते हैं। बताइए विरल, कौन से फंड्स आप सजेस्ट करेंगे?
अ, अभी के मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप फंड, इन्वेस्को का मल्टी कैप फंड, महिंद्रा का large and mid cap, large and mid cap category में, और निपॉन का स्मॉल कैप फंड।
ओके, तो ये रहे आपके लिए फंड चॉइसेस, जहां पर Parag Parikh flexi cap, Invesco multi cap, Mahindra large and mid cap, Nippon small cap suggest किए गए हैं। शुक्रिया विरल शो में आने के लिए और सभी क्वेरीज को आंसर करने के साथ साथ क्विक चॉइसेस भी बताने के लिए थैंक यू। इसी के साथ एक ब्रेक, ब्रेक पर भी खबरें जारी हैं। नमस्कार।